नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि आज दिल्ली के विधानसभा में Arvind Kejriwal बोलते हुए दिखाई दिए BJP के खिलाफ, लेकिन इन सब के बीच में जो सवाल किया गया था BJP के द्वारा और जनता के द्वारा कि आखिर शराब कांड में कितने घोटाले किए गए हैं, क्या-क्या चीजें शराब कांड को लेकर के हुई हैं दिल्ली के अंदर और आखिर क्यों उन्होंने नई नीति लागू करने का फैसला किया था, ये तमाम चीजों पर बोलते हुए Arvind Kejriwal नहीं दिखाई दिए, बल्कि इन तमाम मुद्दों पर Arvind Kejriwal ने चुप्पी साध रखी थी। इसी के साथ ही उन्होंने जो BJP या जनता ने नहीं पूछा था, जो कि जनता को भी जिस बात से दिलचस्पी नहीं है, बल्कि उन सवालों का जवाब देते हुए Arvind Kejriwal दिखाई दिए। वो बार-बार यही कहते हुए नजर आ रहे थे कि उनके विधायकों को BJP के द्वारा खरीदने की कोशिश की गई। इसी के साथ ही वो बार-बार दिल्ली के एजुकेशन मॉडल को लेकर के बातें करते हुए नजर आए। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि उनके एक-एक एमएलए को BJP के द्वारा कॉल किया गया था, उन्हें तोड़ने की कोशिश की गई थी, 20-20 करोड़ का ऑफर दिया गया था, इसके बावजूद आपके जो एमएलएज हैं वो नहीं टूटे, BJP में शामिल नहीं हुए और जो BJP के द्वारा अभियान चलाया जा रहा था ऑपरेशन लोटस, वो विफल हो गया। दरअसल इसी के साथ ही तमाम टीवी डिबेट्स में भी देखा गया था कि जब आपके प्रवक्ता चाहे sanjay singh हो या फिर आ, संजय भारद्वाज हो, वो तमाम टीवी डिबेट्स में जा रहे थे तो उनसे जब पूछा जा रहा था कि आखिर BJP का वो कौन सा नेता था जिन्होंने आपके एमएलएस को ये ऑफर दिया था, 20-20 करोड़ रुपए का ऑफर दिया था, उनमें से किसी एक भी BJP नेता का नाम बता दीजिए, तब आपके ये जो विधायक और प्रवक्ता थे उन्होंने किसी का भी नाम नहीं बताया BJP पार्टी का कि आखिर वो कौन से नेता थे जिन्होंने इनको ऑफर दिया। लेकिन शराब कांड पर जब जब सवाल पूछे गए तो इनके नेता या तो तू तड़ाक पे उतर आए या फिर इन्होंने एंकरों के साथ बदतमीजी की या फिर डिबेट को छोड़ करके जाते हुए नजर भी आए। इसी के साथ ही आज Arvind Kejriwal ने जब विधानसभा सदन में बोला तो ये उनके लिए अच्छा मौका था। पूरी जनता जो है उनको देख रही थी, सुन रही थी। चाहते तो Arvind Kejriwal अगर इस मामले में Manish Sisodia ने अगर एक भी घोटाला नहीं किया है, किसी भी प्रकार का घोटाला नहीं हुआ है शराब नई आबकारी नीति के तहत, तो kejriwal इस पर सफाई दे सकते थे, बाकायदा सारे सबूत पेश कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इस मामले में एक भी बार कोई भी बात नहीं बोली, बल्कि वो बार-बार एजुकेशन मुद्दे पे बोलते हुए नजर आए थे, एमएलएस को खरीदने के मुद्दे पर बोलते हुए नजर आए हैं। इसी के साथ ही कहीं ना कहीं लोगों ने यह भी कहा कि दिल्ली में नई शराब नीति के तहत घोटाला हुआ है और इस चीज को Arvind Kejriwal छुपाते हुए नजर आ रहे हैं और Manish Sisodia ने जमकर इस पर घोटाला भी किया हुआ है। इसी के साथ ही केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने निशाना साधते हुए कहा कि शराब में गंभीर भ्रष्टाचार हुआ है, आप स्वास्थ्य मंत्री जेल में हैं और शराब मंत्री जांच के घेरे में हैं। आप कल्पना कीजिए कि राज्य का शराब मंत्री शराब के घोटाले के घेरे में हो, वहां शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ेगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पांच दिन पांच सवाल और जवाब कुछ भी नहीं। शराब घोटाले में आपका चेहरा बेनकाब हो चुका है। मनीष शराब स्कैम मिनिस्टर जो पाठशाला की बात करते हैं, खोलते नहीं, मधुशाला जगह-जगह खोलने का काम करते हैं। इनकी बातों में किताब है लेकिन कर्मों में शराब है। आपको बता दें उन्होंने सीधे तौर पर निशाना साधा है और जो नई शराब नीति के तहत दिल्ली की हर गली में शराब के ठेके खोले गए हैं उस पर भी सवाल उठाया गया है। साथ ही जिस तरीके से बार-बार Arvind Kejriwal एजुकेशन मॉडल को लेकर के बात करती है और ये कहती है कि हमने दिल्ली में बहुत सारे स्कूलों का निर्माण किया है और इसी के साथ ही हमने दिल्ली का एजुकेशन मॉडल जो है उसमें बहुत सुधार किया है, तो इसका भी जवाब लोग जानना चाहते हैं कि आखिर इन्होंने कितना सुधार किया। सुधार जो दिखाई देता है वो सिर्फ और सिर्फ शराब माफियाओं के लिए दिखाई देता है कि शराब माफियाओं को कितना ज्यादा फायदा पहुंचाया गया है। इसी के साथ ही नई शराब नीति के तहत कितना ज्यादा घोटाला किया गया और दिल्ली के राजस्व को कितनी बड़ी हानि हुई है, इसके बारे में चीजें बताई जा रही हैं, इसको लेकर के सवाल उठाया जा रहा है। लेकिन Arvind Kejriwal इस पर कुछ भी बोलते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ ही उन्होंने जिस तरीके से CBI की रेड हुई थी Manish Sisodia के घर पर पिछले दिनों शराब कांड को लेकर के, तो इसको भी फर्जी बताया। साथ ही Arvind Kejriwal ने यह कहा कि CBI ने वहां पर 14 घंटे से भी ज्यादा समय तक जांच की, लेकिन वहां पर CBI के हाथ कुछ भी नहीं लगा। लेकिन अगर CBI की माने तो CBI के अधिकारियों का यह कहना है कि उनके हाथ कई ऐसे डॉक्यूमेंट्स लगे जिनके आधार पर CBI ने एक एफआईआर दर्ज की। इसमें Manish Sisodia समेत 15 ऐसे लोग शामिल हैं जिन्होंने नई शराब नीति के तहत इस भ्रष्टाचार को अंजाम दिया है और ये जो जांच है वो चल रही है। इसके बावजूद Arvind Kejriwal इसको छुपाने के लिए ये कहते हैं कि Manish Sisodia के घर से कुछ भी नहीं मिला, ये जो सारी चीजें हैं वो फर्जी तरीके से बनाई जा रही है, क्रिएट करने की कोशिश कर रही है और ये चीजें गुजरात विधानसभा चुनाव तक होनी है, यानी कि वो सीधे तौर पर गुजरात की जनता को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। पंजाब की जनता को जिस तरीके से उन्होंने अपने विश्वास में लिया और वहां पर सरकार बनाई और आज सभी के सामने पंजाब की स्थिति है। दिल्ली में भी aam aadmi party की सरकार चल रही है, उसकी भी स्थिति लोगों के सामने है। जब से वो राजनीति में आए हैं तब से वो यही कह रहे हैं कि हम यमुना नदी को साफ कर देंगे, हर घर में पानी जो है उनके नलों पर आएगा। लेकिन अभी तक 2014 से लेकर के 2022 की बात कर ले, इतने सालों में अभी तक दिल्ली की जनता के घर घर में पानी नहीं पहुंचा। यमुना नदी जैसी की तैसी है, अभी तक उसमें सफाई के काम नहीं हुआ है। सारी चीजें, सारी तस्वीरें दिल्ली की जनता के सामने हैं। आपको बता दें कि दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने विधानसभा के विशेष सत्र में कहा कि aam aadmi party की सरकार जो काम कर रही है वो किसी से छिपा नहीं है। देश ही नहीं विदेश के लोग भी दिल्ली के शिक्षा मॉडल और मोहल्ला क्लिनिक को देख चुके हैं, मगर यहाँ सरकार को गिराने और उनके कामों में कमी निकालने का काम किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि दिल्ली की सरकार गिराई जाए, दिल्ली की सरकार को खत्म किया जाए, राष्ट्र विरोधी ताकतें इसी में लगी हुई हैं। विधानसभा का ये सत्र सोमवार तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बता दें कि सोमवार को Arvind Kejriwal की ओर से विश्वास प्रस्ताव यानी कि कॉन्फिडेंस मोशन लाकर उसे पास किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि डेप्यूटी सीएम Manish Sisodia पर आबकारी नीति में घोटालों का आरोप लगाया गया है। उनके द्वारा कहा गया कि शराब के पैसे खा लिए गए हैं। सच एक होता है, झूठ कई होते हैं। डेढ़ लाख करोड़ का घोटाला हो गया, डेढ़ लाख करोड़ तो दिल्ली का बजट ही नहीं है। सच तो ये है कि झूठ को साबित करना पड़ता है, झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं, केस दर्ज करवा दिए गए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि 14 घंटे तक रेड की गई मगर कुछ भी नहीं मिला। पूरा घर छान मारा, दीवारें देखी गई, गद्दे भी फाड़ के देखे, हाथ कुछ नहीं लगा। दिल्ली में ऑपरेशन लोटस चलाया गया जिसका नतीजा नहीं निकला। बिना किसी पार्टी का नाम लिए उन्होंने कहा कि एक पार्टी सिर्फ सरकार गिराने के काम में लगी रहती है। साथ ही केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली की आप सरकार के खिलाफ तमाम देश विरोधी ताकतें एक साथ आ गई हैं। हमारी सबसे लोकप्रिय सरकार है, ये ताकतें हमें तोड़ना चाहती हैं, लेकिन हमारे सभी विधायक साथ हैं। वे गुजरात चुनाव तक हमारे खिलाफ झूठे मामले गढ़ेंगे। साथ ही केजरीवाल ने कहा कि इन्होंने 277 विधायकों पर 5,500 करोड़ रुपए खर्च किया है। ये पैसा कहां से आया? पेट्रोल डीजल के दाम इसलिए बढ़ा रहे हैं, जब महाराष्ट्र की सरकार गिरानी थी तब इन्होंने दूध, छाछ, दही पर जीएसटी लगा दिया। जनता को पीस कर अरबपतियों के पैसे माफ कर रहे हैं। साथ ही Arvind Kejriwal ने यह भी कहा कि Manish Sisodia को पूरे दिन फोन आया, BJP की ओर से सीएम बनने का ऑफर तक दिया गया। मैंने पिछले जन्म में कोई कर्म किया होगा, इसलिए इनके जैसे डिप्टी सीएम बने हैं, जिन्होंने सीएम का पद ठुकरा दिया। दिल्ली में ऑपरेशन लोटस नाम से चल रहा है।
खरीद फरोख्त के लिए 800 करोड़ रुपए दिल्ली में रखे हैं। गुजरात और अन्य राज्यों में इनका गढ़ ढह रहा है। हम ऐलान कर दें कि गुजरात का चुनाव नहीं लड़ेंगे तो सारी जांचें बंद हो जाएंगी। आपको बता दें, Arvind Kejriwal लगातार इन तमाम मुद्दों को, चाहे फिर वो एजुकेशन का मुद्दा हो या फिर जिस तरीके से अब उन्होंने ऑपरेशन लोटस नाम से ये कहना शुरू कर दिया कि आपके विधायकों को BJP खरीदने की कोशिश कर रही है और इसके लिए प्रत्येक एमएलए को 20-20 करोड़ रुपए दिए गए हैं। तो ये जो तमाम चीजें हैं वो Arvind Kejriwal बोलते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन शराब घोटाले को लेकर के कोई भी बात बोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। इस पर भी जनता ने सवाल उठाया है। इसी के साथ ही देखने को मिल रहा है जो सवाल BJP की ओर से पूछा जा रहा है या जनता की ओर से पूछा जा रहा है उसका Arvind Kejriwal जवाब नहीं दे रहे हैं, बल्कि अपनी ओर से रोज नई चीजें लेकर के वो आते हैं। कभी एजुकेशन मॉडल पे बात करते हैं कि उनका एजुकेशन मॉडल, दिल्ली का एजुकेशन मॉडल दुनिया में बेस्ट है। कभी वो बात करते हैं कि उनके एमएलए को खरीदने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें कि कांग्रेस नेता अलका लांबा, जो कि कुछ दिन पहले उन्होंने ट्वीट करते हुए तंज कसा था और ये कहा था कि जो नेता खुद 20 करोड़ का टिकट लेकर के अपने ही पार्टी का विधायक बना, यानी कि आपका विधायक बना, वो कैसे 20 करोड़ में बिक सकता है। BJP को थोड़ी ऊंची बोली लगानी चाहिए। साथ ही उन्होंने ये भी बोला था कि अगर BJP का कोई नेता इन्हें खरीदने की कोशिश कर रहा है तो Arvind Kejriwal उनका नाम क्यों नहीं बताते, उनका नाम क्यों छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।